फ्रेंड्स आज मैं आपके लेकर आयाँ एक शांदार लेशन जो हमारे डेली डाइब से जुड़ा हुआ है अक्सर जब आप कोई खरीदारी करते हैं जैसे आप किसी मोबाइल शॉप पर हैं और कोई मोबाइल खरीद रहे हैं तो अक्सर आप अपने फ्रेंड्स से या किसी से पूछते हैं कि या कैसा रहेगा जैसे आपके फ्रेंड्स ने कहा आईफोन ले लो और आपको वन पलस अच्छा लगा तो अक्सर आप ऐसा पूछते हैं कि one plus कैसा रहेगा यानि आप उसका idea चाहते हैं कि तुम्हारा इस बारे में क्या idea है one plus कैसा रहेगा तो friends जब कभी भी आपको इस तरह के sentences बोलना हो जहां आप कहना चाहें कैसा रहेगा इस sentence से आप किसी का राय जादना चाहें किसी का idea लेना चाहें तो इस तरह के sentences को बोलने के लिए आप what about या how about का इस्तेमाल करके आप अपने sentences को बोल सकते हैं जैसे अगर दो-चार friends कुछ खाने की बात कर रहे हैं तो एक ने कहा burger, किसी ने कहा chowin तो उसी में अगर कोई कहे पिज़ा कैसा रहेगा यानि इस बारे में आपनों का क्या ख्यार है तो इस सूरत में जब आपको कहना हो पिज़ा खाना कैसा रहेगा तो आप कहेंगे इस तरह के sentences को बोलने के लिए आप what about या how about plus ing form plus object के मदद से बोलेंगे जैसना कि आप देख सकते हैं तो मैंने how about के बाद आएंड game form प्लस object लिखा हुआ है frents अगर आपको कहना हो manali जाना कैसा रहेगा तो आप कहेंगे what about going to manali friends अगर आपको कहना हो oneplus खरीदना कैसा रहेगा तो आप कहेंगे how about buying oneplus friends अगर आपको कहना हो उस party में जाना कैसा रहेगा तो आप कहेंगे How about going in that party? Friends, अगर आपको कहना हो Movie देखने जाना कैसा रहेगा तो आप कहेंगे What about going to watch movie? अगर आपको कहेंगे Cricket खेलना कैसा रहेगा तो आप कहेंगे How about playing cricket? Friends, अगर आपको कहेंगे कि आगरा जाना कैसा रहेगा तो आप कहेंगे What about going to Agra तो friends उम्मीद करता हूँ कि इस तरह के sentences जहां आप कहते हैं कैसा रहेगा और ये कहे कर आप किसी का suggestion चाहते हैं या किसी now के बारे में कोई information चाहते हैं तो आप what about के साथ ing form plus object करके अपने sentences को बोलेंगे friends अगर आपको वीडियो पसंद आए तो please share करना न भूलें फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में तब तक के लिए बाई